जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत अभिनंदन करते हैं हम आपके अपने परिवार Accountingguru में। बेटा क्या हालचाल है आप लोगों के? आशा करते हैं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई बहुत अच्छे से चल रही होगी। ठीक है, सिर्फ आशा कर सकते हैं, उम्मीद तो बिल्कुल नहीं है। सब कुछ अच्छा होगा लेकिन पढ़ाई को छोड़ बाकी सारी उम्मीदें आप लोग मतलब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, ये सब सही है, लेकिन पढ़ाई बस ठीक है, हम समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है। आपकी भावनाओं की हम कद्र करते हैं। तो, तो, अ, बेटा जी आज हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं, फटाफट हेडिंग डालिए, अदर देन कैश कंसिडरेशन, यानी share issue other than cash consideration. देखा जाए तो this is the last topic of your chapter, क्योंकि इसके बाद सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ आपके चैप्टर में बच जाती है, वो है क्या, ढेर सारे क्वेश्चन। क्योंकि इसके बाद अन्य कोई भी टॉपिक आपके क्वेश्चन आपकी इस कंपनी Account में कुछ भी बचा नहीं है। देखा जाए तो, अ, ये जर्नी का आखिरी पड़ाव है जो कि आप करने जा रहे हैं, पढ़ने जा रहे हैं। तो हमारी जर्नी कहाँ से स्टार्ट हुई थी, दो मिनट के अंदर अंदर हम उसको पूरा रिवाइज़ कर लेते हैं। बेटा आपको मैंने सबसे पहले कंपनी के बारे में बताया था कि कंपनी होती क्या है, फिर मैंने आपको कंपनी के फीचर के बारे में बताया था, कंपनी के टाइप के बारे में बताया था। देन उसके बाद मैंने शेयर के बारे में बताया, टाइप ऑफ शेयर के बारे में बताया। टाइप ऑफ शेयर के साथ साथ मैंने आपको फिर शेयर कैपिटल के बारे में बताया। शेयर कैपिटल में फिर आप लोगों ने टाइप ऑफ शेयर कैपिटल के बारे में जाना, जिसमें authorise capital, subscribe capital, issue capital, paid up capital, called up capital, ये सारी चीज़ें थी। टाइप ऑफ शेयर में आपने बात किया था इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर। फिर प्रेफरेंस शेयर के आपने टाइप को जाना था, जिसमें cumulative, non cumulative, convertible, non convertible, redeemable, non redeemable, इन सब के बारे में आपने बात किया था। फिर उसके बाद मैंने आपको, अ, starting, uh, issue of journal entry के बारे में बताया था, share issue for cash consideration के बारे में बताया था, जिसमें मैंने आपको बताया था कि, अ, कंपनी अपने पैसे को पूरी तरीके से या तो सारा का सारा पैसा एक साथ मंगा लेगी, जिसमें आपने दो एंट्री किया था, याद है सबको, bank account debit to share application and allotment, और फिर share application and allotment account debit to share capital. और फिर उसी के बाद आपने एट पर, एट प्रीमियम और एट डिस्काउंट से रिलेटेड बात किया था, यानी उससे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व किया था। फिर उसके बाद हम इंस्टॉलमेंट कॉलिंग पे आ गए थे, जिसमें आपने देखा था, अ, application, uh, allotment, first call, second call, इनके बारे में आपने देखा था, जाना था। और फिर उसके बाद इन सबको करने के बाद हम लोग call in arrear, call in advance पे आ गए थे, सही है कि गलत है? और फिर call in arrear, call in advance के बाद, अच्छा इंटरेस्ट आप में नहीं है इसलिए मैंने आपको नहीं बताया था, लेकिन मैं आपसे वादा करता हूं कि जब ये चैप्टर का जिस दिन आखिरी दिन रहेगा उस दिन मैं आपको इंटरेस्ट कैलकुलेशन भी सिखा दूंगा, भले वो आपके सिलेबस में हो या आपके सिलेबस में ना हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आप जानते रहिए, ठीक है। फिर उसके बाद हम आगे और बढ़े, आगे बढ़ने के साथ हमने ओवर सब्सक्रिप्शन को याद किया, हमने ओवर सब्सक्रिप्शन को समझा, जिसमें आपने ये जाना था कि तीन मेथड हमको फॉलो करने होते हैं।
एक ये होता है कि सारा का सारा पैसा आप वापस कर दीजिए, और दूसरा क्या होता है आप कि पैसे को आप एडजस्ट कर दीजिए, और तीसरा मेथड पहले और दूसरे को जोड़ दीजिए, तीसरा मेथड बनकर तैयार आता, तैयार हो जाता है, जिसे हम प्रो राटा कहते हैं। सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? और फिर उसके बाद प्रो राटा के बाद हम लोगों ने आपको, हमने आपको फॉरफिटेड के बारे में बताया। फॉरफिटेड के बाद फिर मैंने आपको री इशू के बारे में भी बता दिया। री इशू में जिसमें आपने ये देखा था, अच्छा फॉरफिटेड में मैंने आपको दो चीज़ें बताई थी कि जब आप इशू करेंगे तो आपको क्या याद रखना है कि शेयर आपका प्रीमियम पे इशू हो रहा है या शेयर आपका एट पर पे इशू हो रहा है। अगर एट पर पे इशू हो रहा है तब तो कोनो टेंशन ही नहीं लेना है, लेकिन अगर प्रीमियम पे इशू होना हो रहा है, अगर आपका किस पे इशू हो रहा है प्रीमियम पे, तो आपको फिर ये देखना पड़ेगा कि प्रीमियम का पैसा हमको मिला है कि नहीं मिला है, सही है ना। तो अगर प्रीमियम का पैसा हमको मिला है तब तो भगवान को धन्यवाद बोलो, नारियल फोड़ो उनके लगे। लेकिन अगर नहीं मिला है तो भैया उसकी एंट्री आपको क्या करनी है, अलग से करनी है, सही है। तो ये सब करने के बाद हमने री इशू भी किया, जिसमें मैंने आपको कैपिटल रिजर्व में कैसे अमाउंट कैलकुलेट करते हैं, कितना अमाउंट ट्रांसफ़र किया जाता है, ये सब हम आपको बता चुके हैं। सही कह रहा हूँ कि गलत कह रहा हूँ? तो अब आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि अगर आपका कोई भी टॉपिक रह जाता है तो आप लोगों के लिए प्लेलिस्ट बना रखी है मैंने। आज ये तेरहवां लेक्चर है हमारा, तेरहवां या चौदहवां लेक्चर है। तो आप अगर उन तेरह लेक्चर को पूरा का पूरा पढ़ लेंगे तो आपका ये पूरा का पूरा चैप्टर क्या हो जाएगा बाबू, कंप्लीट हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। समझ में आ गया? अब चाहे वो प्लेलिस्ट आप अपने चैनल से पढ़ो, चाहे वो आप अपने ऐप के माध्यम से पढ़ो, ठीक। तो चलिए फिर इन्हीं बातों के साथ हम अपने अपने अगले टॉपिक को लेकर चलते हैं। और हमारा अगला टॉपिक क्या है, issue other than share issue other than cash consideration. होता क्या है ये एक्चुअल में, देखो बेटा, इसमें होता क्या है कि कंपनी अपने शेयर को इशू तो कर रही है, कंपनी अपने शेयर को क्या कर रही है, इशू तो कर रही है, लेकिन बदले में कंपनी को पैसा नहीं मिल रहा है। कंपनी अपने शेयर को इशू तो कर रही है, लेकिन बदले में क्या नहीं मिल रहा है, पैसा नहीं मिल रहा है। अब सवाल ये उठता है कि सर ऐसा कंपनी करती क्यों है? भाई कंपनी क्या किसी की रिश्तेदार है? आंसर है नहीं। कंपनी तो अपनी खुद की रिश्तेदार नहीं है, तो दूसरे की बात ही छोड़ो। मतलब जिसने कंपनी ने कंपनी को जिसने बनाया, कंपनी उसकी सगी नहीं होती। अब आप कहोगे सर क्या बात कर रहे हो, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। आपने आईफोन का नाम सुना होगा, आईफोन एप्पल कंपनी का ब्रांड है ना। तो एप्पल के जो फाउंडर थे स्टीव जॉब, उनको ही उनकी ही कंपनी से निकाल दिया गया था, ये आप जानो। अब आप लोग कहोगे सर क्या कोई अपनी कंपनी से निकल जाता है? निकल जाता नहीं, निकाल दिया जाता है। क्यों? क्योंकि ओनरशिप और मैनेजमेंट दोनों अलग अलग होती है। आप किसी भी कंपनी का शेयर खरीदते हो ना, तो then you are the owner of such particular share. उस शेयर के लिए आप क्या बन जाते हो, उस पर्टिकुलर शेयर के आप क्या बन गए हो, ओनर बन गए हो, मालिक बन गए हो। भाई सौ रुपए का अगर आपने खरीदा है।
अगर आपने सौ रुपए का शेयर खरीदा है तो आप मालिक भी कितने के बन गए? सौ के बन गए। तो हज़ार करोड़ कंपनी की हज़ार करोड़ कंपनी का, वो कंपनी का पूरा का पूरा टर्नओवर है। आपके सौ रुपये शेयर की कोई वैल्यू रहेगी क्या? आंसर है नहीं सर। लेकिन आप फिर भी उसके क्या बने रहोगे? मालिक रहोगे ही रहोगे। क्लियर हो गया इतना पॉइंट? अब यहाँ पे जब आप अदर देन कैश कंसिडरेशन की बात करते हो, जब आप किसकी बात करते हो? अदर देन कैश कंसिडरेशन की बात करते हो, तो कंपनी अपने शेयर्स को दो लोगों को इशू करेगी और उनको उनके बदले कोई पैसा नहीं मिलेगा। मतलब दो लोग वो कौन हैं? सबसे पहले लिखो, सबसे पहले आपके होते हैं बेटा वेंडर। सबसे पहले आपके कौन से होते हैं? वेंडर। अब ये सर वेंडर कौन होते हैं? बेटा वेंडर वो पर्सन होता है जिससे कंपनी ने कोई एसेट्स पर्टिकुलर खरीदी हो। कोई भी वो व्यक्ति होता है जिसे कंपनी ने जिससे क्या खरीदा हो, कोई भी एसेट्स खरीदा हो। जैसे सपोज करिए आप दुकान पे गए सामान लेने के लिए, ठीक है, आपने हज़ार रुपए का सामान खरीदा, अब आपके पास पैसा नहीं है। अब ये मत कहना सर हम पेटीएम कर देंगे या फ़ोन पे कर देंगे, मान लो तुम्हारे पास है ही नहीं, फ़ोन पे नहीं है, पेटीएम नहीं है, हार्ड कैश नहीं है, लेकिन आपको वो चीज़ चाहिए, वो पर्टिकुलर चीज़ चाहिए, तो क्या आप अपनी किसी भी चीज़ के बदले वो चीज़ बाय कर सकते हो कि नहीं कर सकते? बस यही कॉन्सेप्ट इस वेंडर के साथ, यही कॉन्सेप्ट किसके साथ है? इस वेंडर के साथ है। मतलब कि कंपनी ने कोई भी मशीन खरीदी या कोई भी प्लांट खरीदा या कोई भी पर्टिकुलर एसेट्स खरीदी, तो कंपनी को पैसा देना पड़ेगा कि नहीं देना पड़ेगा? आंसर है सर देना पड़ेगा। तो अब कंपनी के पास सपोज करो कि पैसा नहीं है, तो अगर कंपनी के पास पैसा नहीं है तो भाई क्या कर सकती है कंपनी? एक काम करो, आप उतने का ही क्या दे दो, शेयर दे दो। आप उतने का क्या दे दो, शेयर दे दो। हो सकता है कि नहीं हो सकता? हो सकता है भाई, जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। मतलब अगर बायर और सेलर, बायर और सेलर दोनों रेडी हैं तो भैया और कोई क्या करेगा इसमें? हम अकाउंटेंट हैं, हमारा काम रिकॉर्डिंग करना है, हमारा काम क्वेश्चनिंग करना नहीं है। कंपनी हमारे पास आएगी, कहेगी देखो फलाने से हमने सामान खरीदा, इसकी एंट्री करो। मैंने कहा ठीक है, मैंने कर दिया। फिर उसने कहा कि मैंने फलाने को शेयर दिया, तो ठीक है मुझे भी एंट्री करनी पड़ेगी। यानी I am just accountant, तो मुझे कोई भी सवाल उठाने की ज़रूरत नहीं है, मुझे सिर्फ रिकॉर्डिंग से मतलब है। समझ में आ गया? तो पहला व्यक्ति कौन हो गया आपका? वेंडर। दूसरा व्यक्ति होता है बेटा आपका प्रमोटर। दूसरा व्यक्ति कौन होता है आपका? प्रमोटर। अब ये कहोगे सर प्रमोटर क्या होता है, हु इज द प्रमोटर? बेटा ध्यान देना, the person who promote your business, वो पर्सन जो आपके बिजनेस को प्रमोट कर रहा है।
जो पर्सन आपके Business को क्या कर रहा है, प्रमोट कर रहा है, सर आप उसको शेयर दे दो, दे सकते हो कि नहीं दे सकते बताओ? जो जिस व्यक्ति ने अपना सब कुछ मेरे लिए लगा दिया, क्या मैं उसको दूंगा नहीं क्या? भाई कंपनी को क्या चाहिए, वफादार लोग चाहिए ना। एक ऐसा व्यक्ति जिसने कहा सर हमको सैलरी नहीं चाहिए, एक ऐसा व्यक्ति जिसने कहा मुझे कुछ नहीं चाहिए, कोई प्रॉफिट नहीं चाहिए, तो कंपनी का फर्ज बनता है कि नहीं बनता? तो दूसरा पर्सन कौन है आपका? प्रमोटर। और प्रमोटर कौन? The person who promote the Business, यानी वो व्यक्ति जो Business को क्या कर रहा है, प्रमोट कर रहा है। वो व्यक्ति जो Business को क्या कर रहा है बेटा, प्रमोट कर रहा है। बताओ इतना समझ में आया कि नहीं आया? सर और भी कोई व्यक्ति हो सकता है क्या? हाँ क्यों नहीं, होने को तो एम्प्लॉय भी हो सकता है। होने को कौन हो सकता है आपका? एम्प्लॉय भी हो सकता है। सर एम्प्लॉय को भी शेयर दिया जा सकता है क्या? बिल्कुल दिया जा सकता है। मान लीजिए आप एक टॉप क्लास के एम्प्लॉय हैं, टॉप क्लास मतलब मान लीजिए आप किसी भी कंपनी के सीईओ हैं। What is the full form of the CEO? हैं, who is the CEO? Full form किसी को पता है? Chief executing officer, the person who is sitting in the top level management. तो यार वो सीईओ है, उसको शेयर देना क्या हमारे हक में है कि नहीं है? और एक बात बताइए, मैं आपके सामने दो ऑप्शन देता हूँ, एक व्यक्ति जो कि एम्प्लॉय है, एक दूसरा व्यक्ति जो कि कर्मचारी, जो कि मालिक है। Business को चलाने का सबसे ज़्यादा टेंशन किसको रहेगा, कर्मचारी को या मालिक को? मालिक को सबसे ज़्यादा टेंशन रहेगा Business को चलाने का। क्यों? क्योंकि Business उसका है भाई। कर्मचारी को क्या, सुबह दस से छः की जॉब है उसकी। आप किसी, मान लीजिए आप एक Business के मालिक हैं, आपने अपने कर्मचारी को बोला कि भैया बारह बजे माल आने वाला है रात को, अब चले जाना। एक दिन एम्प्लॉय चला जाएगा, मैं कहता हूँ दो दिन चला जाएगा, तीसरे दिन फोन हुआ switch off, this number is not reachable, यही होगा, the number is not reachable. But अगर वही उसी जगह पे वो व्यक्ति ओनर हो तो, तो बेटा रात के दो बजे की बात क्या कर रहे हो, पूरी रतिया जगना पड़े तो हम जग जाएंगे। तो हमने उस एम्प्लॉय को अपना क्या बना दिया, शेयर दे के कंपनी का ओनर बना दिया ना। तो क्या ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता? हंड्रेड परसेंट हो सकता है। तो ये कंपनी के पास ऑप्शन है इन लोगों को शेयर देने के, यानी इन लोगों को कंपनी शेयर अलॉट कर सकती है। Is that clear बेटा? तो फिलहाल अभी आपके अगर हम सिलेबस की बात करें तो ये एम्प्लॉय वाला पोर्शन नहीं है, क्योंकि इसमें बोनस शेयर का ऑप्शन आता है। इसमें ई लिख लीजिएगा ताकि नॉलेज के लिए आप लोग लिख लीजिएगा। <clears throat> एम्प्लॉय की जब आप बात करते हो बेटा तो एम्प्लॉय में दो ऑप्शन प्लान आता है, ई एस ओ पी आता है और दूसरा आता है आपका बोनस शेयर, जो कि आपके क्लास ट्वेल्थ में नहीं है। ठीक है भैया, क्लास ट्वेल्थ में नहीं है। जब आप ग्रेजुएशन में आएंगे तब आपको ये चीज़ें पढ़ाई जाएंगी। ई एस ओ पी का फुल फॉर्म लिख लीजिएगा, employee stock option plan, employee, employee stock option plan. ठीक है बेटा, तो ये क्लास ट्वेल्थ में नहीं है, आपके सिलेबस में नहीं है, लेकिन फिर भी आप जानते रहो, ठीक है, ताकि कल को अगर ये टॉपिक आया आपके सामने तो आप कहो कि हाँ हमको थोड़ा बहुत पता है इसके बारे में। बाकी आप जब ग्रेजुएशन में आओगे तो Accountingguru में ये सारी चीज़ें आपको एक्सप्लेन की जाएंगी। तो फिलहाल अभी हम बात करते हैं अपने किसकी, वेंडर की। तो सबसे पहले हेडिंग डालिए बेटा, हेडिंग डालिए जरा सभी लोग, जर्नल एंट्री, हेडिंग डालेंगे journal entry related to, related to share issue other than cash consideration, other than, other than cash consideration to vendor, to vendor. ठीक है बाबू, हेडिंग लिख लिया सबने। चलिए फॉर्मेट बनाइए ज़रा सभी लोग, फॉर्मेट बनाइए कम से कम दस लाइन का। और एक मिनट देखिए ज़रा, फॉर्मेट आपको कैसे बनाना है। जहाँ डेट लिखा रहता है ना, उसको थोड़ा सा बड़ा रख लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि इसमें हम ट्रांजेक्शन लिखेंगे। जो आपका डेट वाला कॉलम है उसको थोड़ा सा आपको बड़ा रखना है, ठीक है। चलिए सबसे पहला पॉइंट लिखेंगे, व्हेन एसेट्स परचेज। सबसे पहला पॉइंट व्हेन एसेट्स परचेज।
When assets purchase. <clears throat> देखो अब आपके सामने दो ऑप्शन है। देखिए आपके सामने कितना ऑप्शन है बेटा, दो ऑप्शन है। जब आप एसेट्स खरीदते हो तो एसेट्स, कोई भी हम सामान जब खरीदते हैं तो हमारे पास दो ही ऑप्शन रहता है, या तो हम कैश में खरीदेंगे या तो हम क्रेडिट में खरीदेंगे। सही है कि गलत है? सही है। तो अगर कोई कैश आता है तो आप टू कैश लिख दीजिएगा, लेकिन जनरली मोस्टली यहाँ पे आपको क्रेडिट ही मिलेगा। यहाँ पे क्या मिलेगा आपको? क्रेडिट मिलेगा। तो आपकी एंट्री क्या होगी बेटा, लिखिए ज़रा, assets account debit to vendor. अच्छा, वेंडर का मतलब ये है कि उस व्यक्ति के नाम से है, ठीक है, उस व्यक्ति के क्या है, नाम से है। जैसे मान लीजिए एक्स लिमिटेड ने राम से, अ, दस हज़ार की मशीन खरीदी, दस हज़ार की क्या खरीदी, मशीन खरीदी, तो आप एंट्री क्या करेंगे, machine account debit to Ram account, particular नाम लिखेंगे। क्या करेंगे, पर्टिकुलर नाम लिखेंगे, उस एसेट्स का भी नाम लिखेंगे और उस वेंडर का भी आप लोग क्या लिखेंगे, नाम लिखेंगे, गलती नहीं करने का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, vendor, to vendor account. Narration क्या होगा आपका, <clears throat> being assets purchase, being assets purchase. Point clear, okay. अब दूसरा पॉइंट <clears throat> लिखिए, share issue to vendor, share issue to vendor, share issue to vendor. अब सामने देखिए बेटा, अब जब आप वेंडर को शेयर इशू करोगे, जब आप वेंडर को क्या करोगे, शेयर इशू करोगे, तो वेंड-, शेयर आप कितने तरीके से इशू करते हो बताओ ज़रा मुझे, शेयर आप कितने तरीके से इशू करते हो? तीन तरीके से इशू करते हो ना। यानी आप शेयर, आप उस वेंडर को शेयर कितने तरीके से इशू करोगे? तीन तरीके से। पहला तरीका क्या है आपका, एट पर हो जाएगा, दूसरा क्या हो जाएगा बाबू, एट प्रीमियम हो जाएगा, और तीसरा क्या हो जाएगा आपका, एट डिस्काउंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एट डिस्काउंट हो जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? पक्का? तो यानी अभी हमको तीन केस में एंट्री सीखनी है। कितने केस में एंट्री सीखनी है? तीन केस में। तो सबसे पहले लिखिए बेटा एट पर, ऐसे बना लीजिएगा जैसे मैंने बनाया है, एट पर।
ठीक है बेटा, तो अब देखो एंट्री क्या होगी यहाँ पे, सामने देखेंगे एंट्री होगी आपका vendor account debit to share capital, to share capital. अच्छा मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बेटा, मान लीजिए अगर इक्विटी शेयर इशू किया आपने तो आप क्या लिखेंगे, इक्विटी शेयर कैपिटल। और अगर मान लीजिए प्रेफरेंस शेयर इशू किया तो प्रेफरेंस शेयर कैपिटल। समझ में आ गया ना, तो कंफ्यूज नहीं होना है। चलो <clears throat> नरेशन क्या होगा, share issue to vendor being share issue to, share issue to vendor at par, ठीक है, एट पर। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया, ये वाला पॉइंट समझ में आया कि नहीं आया बेटे, कोई दिक्कत, कोई समस्या? आओ अब बेटा दूसरा पॉइंट क्या है हमारा, एट प्रीमियम। दूसरा पॉइंट हमारा क्या है, एट प्रीमियम। अच्छा जहाँ पे एट प्रीमियम लिखा है ना वहाँ पे इसे स्टार दे दीजिए ज़रा, तो क्योंकि स्टार का मतलब यहाँ पे कुछ पॉइंट अभी लिखाना बाकी है, ठीक है। चलिए स्टार समझ में आ गया ना कहाँ देना है। चलिए अब लिखिए ज़रा बेटा एट प्रीमियम, एंट्री लिखेंगे बेटा vendor account debit to share capital, to share capital और to security premium, security premium. और ये स्टार यहाँ पे भी दे दीजिएगा सिक्योरिटी प्रीमियम के पास भी, और ब्रैकेट में लिखिएगा सी नोट नंबर वन, सी नोट नंबर वन। सर ये नोट नंबर वन क्या है बेटा, पाँच मिनट का इंतज़ार करिए, अभी आपको लिखाते हैं, ठीक। नरेशन यही सेम वाला नरेशन उठा के यहाँ पे, अ, कट कॉपी पेस्ट कर दीजिए, बस आखिरी में एक पॉइंट लिख दीजिएगा एट पर, एट प्रीमियम लिख दीजिएगा बस। क्या लिख देंगे, एट प्रीमियम, मतलब being share issue at to vendor at premium लिख देंगे। पॉइंट क्लियर। आगे अब बात डिस्काउंट की, अब बात किसकी बाबू, डिस्काउंट की।
आइए फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी से। अच्छा, डिस्काउंट का क्या एंट्री होगा भाई? चलो आप लोग एक काम करो, पहले आप लोग लिखो, नहीं लिखो नहीं, का पता गलत सलत लिख दो, कौन भरोसा तुम लोग का। चलो हम, हाँ कोई बता दो मेरे को पहले। माना हवाओं में नशा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि क्लास में भी सब नशा ही, नशेबाज ही बैठे हैं, हैं? मतलब यहाँ पे मैं पढ़ा रहा हूँ, क्या कॉन्सेप्ट आ रहा है फॉरफिटेड का। गजब आदमी हो यार, नदी उदी किनारे तो नहीं गए हो, हैं? हाँ पता चला हो कि स्कूल से आते समय वहीं बगलिया में आए। <laughs> चलो आओ देखो, वेंडर देखेंगे जरा, vendor account debit, discount account debit to share capital, to share capital. Narration क्या होगा बेटा? वही, हाँ, share issue to the vendor at discount. बेटा यहाँ पे वो स्टार लिख, यहाँ पे लिख लीजिएगा सी नोट नंबर वन, सी नोट नंबर वन। ठीक है बेटा, समझ में आ गया? चलिए अब नोट नंबर वन क्या है सर, लिखिए ज़रा, ये नोट करने के बाद लिखिए, नोट नंबर वन लिखिए बेटा, बोलें। हम्म, नोट नंबर वन लिखेंगे, when share issue to vendor, when share issue to vendor, issue to vendor at premium or or at discount. When share issue to vendor at premium or at discount, then, then First of all, first of all, first of all calculate number of share, calculate number of share. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है बेटा कि जब आप वेंडर को प्रीमियम पे शेयर इशू कर रहे हैं या आप डिस्काउंट पे शेयर इशू कर रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा क्या बोला मैंने, जब आप वेंडर को शेयर प्रीमियम पे इशू कर रहे हैं या डिस्काउंट पे इशू कर रहे हैं तो आपको सबसे पहले नंबर ऑफ शेयर को कैलकुलेट करना पड़ेगा। क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा? नंबर ऑफ शेयर को कैलकुलेट करना पड़ेगा। सर ये बला क्या है, नंबर ऑफ शेयर क्या है? बेटा एक चीज़ जान लिए, एक चीज़ जानिए, जब तक आप नंबर ऑफ शेयर नहीं कैलकुलेट कर पाएंगे तब तक आपको यही नहीं पता चलेगा कि सिक्योरिटी प्रीमियम में कितना रुपया ट्रांसफ़र करना है या डिस्काउंट में कितना रुपया ट्रांसफ़र करना है, आपको यही नहीं पता चलेगा। क्लियर हो गया पॉइंट? तो नंबर ऑफ शेयर कैसे कैलकुलेट करें सर? लिखिए ज़रा, हेडिंग डालिए नंबर ऑफ शेयर, स्टार दे के नंबर ऑफ शेयर लिखिए। Number of share is equal to outstanding balance, outstanding balance, outstanding balance related to vendor, related to vendor divided by share issue price, share issue price, share issue price. देखो outstanding balance related to vendor, ध्यान से सुनिएगा, ये शब्द क्या लिखा है बेटा? कहता है outstanding balance. What is the outstanding balance? जैसे मान लीजिए आपने 10 लाख का एसेट्स खरीदा, कितने का खरीदा आपने? 10 लाख का एसेट्स खरीदा, तो 10 लाख में से आपने 2 लाख नगद में दे दिया, तो बचा कितना? तो शेयर कितने पे दिया जाएगा, 10 लाख पे या 8 लाख पे? 8 लाख पे। समझ में आ रहा है? और मान लीजिए आपने 4 लाख दे दिया हो तो, तो फिर आप, आपका आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना होगा? 6 लाख होगा। पॉइंट क्लियर हो रहा है? तो आउटस्टैंडिंग बैलेंस का मतलब कि अगर कोई पेमेंट हो रखा है तो वो पेमेंट हम क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, और बचा कुचा बैलेंस फिर हम क्या करेंगे, आपका आउटस्टैंडिंग में ट्रांसफर करेंगे। क्लियर हो गया? अब बात करते हैं हम कि सर ये आउट शेयर इशू प्राइस क्या होता है। स्टार दे के लिखिए बेटे, share issue price, शेयर इशू प्राइस बराबर फेस वैल्यू बराबर क्या बेटा, फेस वैल्यू। और अगर प्रीमियम है, प्रीमियम प्राइस को क्या करेंगे हम, बताओ बेटा, अगर कोई प्रीमियम है तो क्या करेंगे, जोड़ देंगे। और अगर मान लीजिए सर कोई डिस्काउंट है तो माइनस कर देंगे। समझ में आ गया कि नहीं आ गया, बताओ बेटा, समझ में आ गया कि नहीं आ गया, कॉन्सेप्ट क्लियर है? तो क्या जर्नल एंट्री होगी जब हम वेंडर के साथ गेम खेलेंगे? गेम का मतलब जब हम उस वेंडर को शेयर क्या करेंगे, इशू करेंगे। समझ में आ गया सारा कॉन्सेप्ट कि नहीं आ गया, पक्का ना? तो अब एक काम करते हैं, एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं, ताकि ये जो बचा कुचा जो भी आपके मन में डाउट चल रहा है वो डाउट आपका क्या हो जाए, दूर हो जाए। तो आपको देखो अभी वेंडर वाला पॉइंट पढ़ना है, वेंडर के बाद आपको छोटा सा क्या पढ़ना है, प्रमोटर वाला भी पॉइंट पढ़ना है, ठीक है। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन लिखिए बेटा आज की क्लास का। सबका हो गया ना? कोई ऐसा जो कह दे सर मेरा छूट गया है। पहला क्या, पहली एंट्री क्या करेंगे, एक बार जल्दी से देखिए। जब हम एसेट्स परचेज करते हैं, फिर दूसरा हम क्या करते हैं, जब शेयर इशू करते हैं, तो शेयर या तो आप एट पर पे करेंगे, एट प्रीमियम पे करेंगे, एट डिस्काउंट पे करेंगे। अच्छा एक बात बताओ यार, आप लोगों के मन में एक सवाल नहीं आया कि सर आप प्रीमियम वाले पे नोट लिखवा रहे हो, डिस्काउंट वाले पे नोट लिखवा रहे हो, क्या एट पर वाला क्या हमारा कोई पटीदार है क्या, उसके साथ हम कोई बात नहीं करेंगे क्या? अरे यार उसमें कुछ करना ही नहीं है यार, जितने का खरीदा उतने का शेयर दे देना, तो उसमें तो सिक्योरिटी और डिस्काउंट का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है। समझ में आ गया बेटा? चलो, बाकी अगर क्वेश्चन आपसे कहेगा तो आपको निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन आपको साफ साफ कह दे कि भैया calculate the number of share, तब तो तुम चाहे एट पर पे इशू करो, चाहे प्रीमियम पे इशू करो, चाहे किस पे इशू करो, डिस्काउंट पे इशू करो, बेटा उस समय तो आपको करना करना पड़ेगा ही पड़ेगा। क्लियर हो गया? चलो आगे बढ़ते हैं बेटा। तो अब हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन की। ज़रा हेडिंग लिखिए, ज़रा क्वेश्चन लिखिए, लिखिए ज़रा, Virat Kohli limited, Virat Kohli limited purchase, purchase machinery from Rohit Sharma limited of rupees two lakh, of rupees two lakh.
20% paid in cash, paid in cash and remaining balance, remaining balance issue, issue share at the rate 10 rupees, at the rate 10 rupees. Pass journal entry. पहला केस लिखिए, when share issue at par, when share issue at par. दूसरा case, when share issue at 20% premium. तीसरा case, when share issue at 10% discount, at 10% discount. ठीक है बेटा, क्वेश्चन समझ में आया? क्वेश्चन कहता है कि एक कंपनी जिसका नाम है विराट कोहली लिमिटेड, इसने मशीन किसको, किससे खरीदा है? रोहित शर्मा लिमिटेड से। तो इसमें वेंडर कौन है आपका? इसमें वेंडर कौन है सर? सबसे पहले ये पता करो बेटा। विराट कोहली परचेज मशीनरी, विराट कोहली खरीदने वाला है, तो बेचने वाला कौन? रोहित शर्मा। तो रोहित शर्मा ही तो वेंडर हुआ है। अरे मैंने फ्रॉम लिखा है यार, कम से कम ये तो देखो, समझ में आ गया। तो खरीदता कौन है आपका? विराट खरीद रहा है, किससे खरीद रहा है? रोहित से। तो शेयर दिया किसको जाएगा? अरे इतना भावना में ना बहो यार, हाँ इतना भावना में ना बहो कि चीकू भैया नाराज हो जाएं, ऐसा ना कहो यार। हाँ ठीक है, हमारे हिटमैन को दो यार, हाँ हिटमैन को दो, नहीं चीकू भैया खरीदेंगे भी और शेयर भी ले लेंगे। हाँ मामला गड़बड़ा जाएगा गुरु।
हाँ खुद वह हाल यह खुद खरीद के खुद इशू कैले हैं। वाह भैया, रामो आपन रहीमो आपन, बहुत सुंदर। आवा फिर यही बात ही पे। तो अब देखिए बेटा, आपने, अ, तो रोहित शर्मा बन गए कौन? वेंडर। रोहित शर्मा बन गए कौन हमारे? वेंडर। पक्का ना? इसमें को-, किसी को कोई गिला शिकवा तो नहीं ना? हाँ, नहीं तो कहो सर मार हो जाए इसी बात पे। तो रोहित शर्मा, देखो जरा ध्यान से, रोहित शर्मा को कितना देने का वादा है? दो लाख। कितना दिया जा चुका है? कदा कहीं का बीस परसेंट दिया जा चुका है। कितना दिया जा चुका है? बीस परसेंट। तो बचा कितना बेटा? माइनस करेंगे सबसे पहले बीस परसेंट कितना आएगा? चालीस हज़ार। तो चालीस हज़ार में, अ, दो लाख में से चालीस हज़ार घटाया तो हमारा आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना आ गया? एक लाख साठ हज़ार रुपया आ गया। हाँ या ना? पक्का ना? तो चलो इसी बात पे जल्दी से पहले नंबर ऑफ शेयर निकाल लेते हैं। तो देखो जरा, एट पर वाली सिचुएशन में नंबर ऑफ शेयर कितना आएगा? क्या कहता था? Outstanding balance divided issue price. तो आउटस्टैंडिंग बैलेंस कितना है बेटा? एक लाख साठ हज़ार है। इशू प्राइस कितना है? दस रुपया। काटें तो नंबर ऑफ शेयर कितना आ गया? बताओ, समझ में आया कि नहीं आया? पक्का? मेरी कसम, मेरी कसम। ए, ब-, देखो मेरी खा लेना, इसकी मत खाना, हाँ, वरना ये बिच्छू के दुनिया, देखो बिच्छू के पास एक डंक होता है और मेरे पास बेटा दो दो डंक हैं। समझ में आ रहा है ना? लेफ्ट एंड राइट, और बीच में तो मैं हूँ ही। आगे देखिए, एट डिस्काउंट, अरे सॉरी एट प्रीमियम। चलो एट प्रीमियम पे नंबर ऑफ शेयर पता करो बेटा जल्दी से। तो यहाँ पे इशू प्राइस कितना होगा पहले तो ये बताओ। देखो बेटा ध्यान से, क्या कहता है, बीस परसेंट प्रीमियम पे ना, तो देखो एक शेयर का प्राइस दस रुपये था, तो दस का बीस परसेंट यानी दो रुपया। क्यों भाई तेजस्वनी, सही है कि गलत है? तिवारी महाराज सही है? चलो ठीक है। पड़ोसी कहाँ है तुम्हारे? अच्छा आज पेपर है, ठीक है। तो देखो दो रुपये का, सौ रुपये का था, दो रुपया और जोड़ा कितना आ गया? हाँ एक सौ बीस। अरे भगवान, दस रुपया में दो रुपया जोड़ूंगा एक सौ बीस आएगा कि बारह आएगा? जय। चलो बेटा काटो पीटो जल्दी बताओ कितना आएगा बेटा? तेरह हजार तीन सौ तैंतीस, तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस, ये आ गया आपका शेयर। क्लियर हो गया पॉइंट? चलो बेटा आगे बढ़ते हैं। सर एट डिस्काउंट, देखो पॉइंट पॉइंट में शेयर नहीं दिए जाते, पहले बता रहा हूँ। तो आप तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस दशमलव तीन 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 शेयर मत लिख दीजिएगा, खाली कितना लिखना है, तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया लिखना है, मतलब तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस शेयर लिखना है। अमाउंट का कैलकुलेशन अभी बताऊंगा आपको कुछ देर में। चलो बेटा एट डिस्काउंट पे नंबर ऑफ शेयर पता करो। तो दस परसेंट डिस्काउंट है तो दस का दस परसेंट यानी एक रुपया, तो इशू प्राइस कितना आ गया आपका? तो बेटा यहाँ पे कितना लिखेंगे, नौ ना, तो यहाँ पे कितना आ गया बेटा, सत्रह हज़ार सात सौ सतहत्तर। तो ये मेरे सारे के सारे क्या निकल के आ गए, नंबर ऑफ शेयर। बताओ समझ में आ गया कि नहीं आ गया? आ गया समझ में? कोई दिक्कत? पक्का? तुमको तुम्हारी पड़ोसियों की कसम है? हाँ मार डालो, मार डालो, मार डालो अपने पड़ोसियों को। अरे पड़ोसी का मतलब मोहल्ले वाला नहीं, बगल वाला, आज की क्लास का पड़ोसी, ठीक है। हाँ आओ देखो, चलो तो बेटा एंट्री शुरू करें, फॉर्मेट बनाएंगे, फॉर्मेट बनाइए जल्दी से। अच्छा कितने चमत्कारी बच्चे मेरी क्लास में बैठे हैं जिन जिन्होंने आज तक पटरी नहीं खरीदी। मतलब यार क्या बताएं तुम लोगों को हम, इतना कोई कैसे मैनेज कर सकता है। तुम लोगों की तो मूर्ति बनानी चाहिए मुझे, मतलब क्या बोला जाए यार। चलो ठीक है, चलो बेटा पहली एंट्री, जब आप खरीदे हैं, ध्यान दीजिएगा, आपने क्या खरीदा था। अच्छा ये जर्नल एंट्री किसी किताब में की जाएगी, पहले तो ये बताइए, चीकू भैया की किताब में, चीकू भैया की किताब में या फिर हिटमैन की किताब में? आए, चीकू भैया की किताब में खरीदी जाएगी, की जाएगी, ठीक है ना। तो चीकू भैया पहली एंट्री क्या करेंगे? हाँ, machinery account debit to Rohit Sharma, Rohit Sharma limited, ठीक है बेटा। रोहित शर्मा ही तो वेंडर है, वही खरीद नहीं रहा, वही बेच रहा है। क्या है यार, मतलब इतने बड़े फैन ना बनो कि आंसर वही गलत कर दो। आओ देखो कितना रुपया बेटा, दो लाख रुपया, ठीक है।
दो लाख। नरेशन हो जाएगा ना? ठीक है। दूसरा एंट्री क्या होगा बेटा, जब आपने पेमेंट किया है तो Rohit Sharma limited account debit to बेटा क्या, कैश या बैंक, कुछ भी आप लिखो, क्योंकि ट्वेंटी परसेंट आपने पे किया है तो कितना पे किया बेटा? चालीस हज़ार। ट्वेंटी परसेंट पे किया था, कितना किया था? ट्वेंटी ना, चालीस हज़ार। अब देखो बेटा, अब आपकी एंट्री तीसरी वाली देखिए। अब यहाँ पे लिखिए शेयर इशू एट पर, शेयर इशू एट पर। मान लीजिए यही सवाल एग्जाम में आया तो आप इसी तरीके से हेडिंग दे दे के लिखेंगे। समझ में आ रहा है? इसी तरीके से क्या करेंगे, हेडिंग दे दे के लिखेंगे। और एक साथ क्या ये सवाल आ सकता है एग्जाम में? बेटा चांसेस हैं, आ सकता है, कोई दो राय नहीं है। ठीक है, एक साथ आया तो फ्री में पाँच नंबर देकर जाएगा आप, पक्का वादा, तुम्हारे पड़ोसी कसम। आओ बेटा एंट्री देखेंगे। तो बेटा क्या एंट्री होगी जल्दी से बताएंगे। हाँ, Rohit Sharma limited account debit to share capital, और बेटा कितने रुपए से? एक लाख साठ हज़ार से। अच्छा एक लाख साठ हज़ार देखो कैसे, अब इधर देखो तो सामने देखो, आपने कितना शेयर इशू किया था? सोलह हज़ार ना, और अगर आप देखो सोलह हज़ार गुणे दस करोगे तो एक लाख साठ हज़ार आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? समझ में आ गया? चलो अब अगली एंट्री देखो। अब बेटा अगली एंट्री कौन सी है आपकी? एट प्रीमियम। तो ऐसे ही बॉक्स बना लीजिए ऊपर ऊपर, share issue at premium, share issue at premium. तो बेटा अब यहाँ पे क्या एंट्री होगी बाबू? एंट्री होगी आपकी Rohit Sharma Limited account debit to share capital और फिर आपका क्या हो जाएगा, टू सिक्योरिटी प्रीमियम। क्या हो जाएगा बाबू, टू सिक्योरिटी प्रीमियम। अब अमाउंट का कैलकुलेशन देखो बेटा, अमाउंट का कैलकुलेशन पहले तो ये बताओ कि नंबर ऑफ शेयर कितने हैं। पहले यहाँ पे एक लाख साठ हज़ार लिख दो, यहाँ पे क्या लिख दो, एक लाख साठ हज़ार देना था, एक लाख साठ हज़ार लिख दिया। लेकिन अब अमाउंट का कैलकुलेशन देखो, अब देखो यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर कितने हैं, तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस रुपया ना, सॉरी तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस शेयर, तो तेरह हज़ार तीन सौ तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस गुणे क्या था, दो, दो कर दीजिए। और यहाँ पे जो भी बैलेंस बचे, क्योंकि एक रुपया या दो रुपये का गैप आएगा, आएगा ना, वो आप शेयर कैपिटल में क्या कर दीजिएगा, एडजस्ट कर दीजिएगा। चाहे तो आप सिक्योरिटी प्रीमियम में एडजस्ट कर दीजिए, चाहे आप किस पे एडजस्ट कर दीजिए, शेयर कैपिटल पे एडजस्ट कर दीजिए, कोई गलती नहीं होगी। समझ में आ गया बेटा? तो जल्दी से गुणा करके बताओ मुझे कितना आएगा। यहाँ पे कितना आएगा, छब्बीस हज़ार, छब्बीस हज़ार छः सौ छाछठ। छाछठ के जगह आप क्या लिख सकते हो, सड़सठ लिख दें, काम हो जाएगा। अच्छा ऊपर बचा कुचा जो बैलेंस है वो यहाँ पे लिख दीजिए, कितना, तेरह हज़ार तीन सौ तैंतीस और गुणे क्या आपका दस। ठीक है बेटा, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, वही कितना आ जाएगा, एक लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस, एक लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ तैंतीस, अभी तो आएगा एक लाख साठ हज़ार हो जोड़ा, आ गया कि नहीं आ गया? अब मेरे से कोई सर मत पटकना कि सर एक रुपया दो रुपये का अंतर आ रहा है, कर लीजिए ऊपर नीचे अपना एडजस्ट। वैसे शायद बराबर ही है, बराबर है ना, देखा चीकू भाई हैं अपने, सब कुछ मैनेज कर देंगे। अरे तो हम भी चीकू के फ़ैन है भाई। ना ना, I am not fan of RCB, I am just fan of Cheeku. RCB का फ़ैन नहीं हूँ मैं भाई। अरे यार मैं सिर्फ अपने इंडियन क्रिकेटर को सपोर्ट करता हूँ, बस याद रखिए। आईपीएल का मैच मैं उस समय देखता हूँ जब हमारा कोई भारतीय खिलाड़ी खेल रहा हो। जैसे कुछ, जैसे कुछ आ जाते हैं ना अंगा बंगा करके, तो उनको देखने में मज़ा नहीं आता यार। हाँ वो तो दिल से फैन तो यार ठीक है। अरे बस बस, अरे बस बस, आओ देखो अब क्या करना है बेटा, आखिरी Share issue at discount, share issue at discount. बेटा क्या एंट्री होगी? हाँ, Rohit Sharma limited account debit, और यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा? डिस्काउंट Account डेबिट, और क्या आपका टू शेयर कैपिटल। बेटा नंबर ऑफ शेयर बताएंगे मुझे कितना है आपका? एक, अ, सत्रह हज़ार सात सौ सतहत्तर है ना, तो सत्रह हज़ार सात सौ सतहत्तर गुणे क्या आपका दस, और यहाँ पे क्या हो जाएगा सत्रह हज़ार सात सौ सतहत्तर गुणे एक, और यहाँ तो एक लाख साठ हज़ार आ ही रहा है। ठीक बेटा, ठीक है, जोड़िए जोड़िए जोड़िए, जल्दी बोलिए, बैलेंस जोड़िए बेटा। यहाँ तो आपका सत्रह हज़ार सात सौ सतहत्तर ही आएगा, और यहाँ पे आएगा एक लाख सत्रह हज़ार सात सौ, एक लाख, रुक जा यार, सत्रह हज़ार, एक मिनट रुक जा, एक लाख सतहत्तर हज़ार, बाप रे इतना साथ लगाना पड़ रहा है, एक लाख सतहत्तर हज़ार सात सौ, हाँ ठीक है, अब ठीक है, एक बार आप चेक कर लीजिए। माना कि मेरी मैथ कमज़ोर है लेकिन इतनी भी नहीं है, ठीक है, हाँ इतनी भी मत करो। और मैं आपको बताऊं, मेरी मैथ जानते हो ना पिछले एक साल से सही हुई है। अब आप कहोगे सर ऐसे कैसे? लोग टीचर से सीखते हैं, मैंने अपने स्टूडेंट से सीखा है मैथ। एक लड़का है जो पिछली बार अपना 96 लाया था, स्वयं प्रकाश सिंह, भाई साहब उसकी मैथ इतनी गजब की मैथ है, देखे और देख के तुरंत आंसर बता दें। अच्छा जब मैं पढ़ाता था तो, अ, देखते ही वो तुरंत आंसर बता दे, मैं बड़ा लज्जित हो जाता यार ऐसे कैसे। आप as a teacher, as a teacher आप बता नहीं पा रहे हो और एज अ स्टूडेंट वो टक्क दे आपको बता दे रहा है। तो एक महीना दो महीना कुछ हुआ, मैंने कहा एक काम करो स्वयं यहाँ आओ तुम यार। हाँ सर, मैंने कहा कैसे करते हो? कह रहा कुछ नहीं, देखते हैं और देखने के बाद बोल देते हैं। हम कहे बहुत सही, देखते हैं देखने के बाद बोल देते हैं।
अब बाहर उसका पोस्टर लगा है यार, ठीक है। लेकिन हाँ, अच्छा उसने ट्रिक बताई मेरे को, ट्रिक क्या है वो बता देता हूँ आपको। जैसे जो बड़े बड़े नंबर होते हैं ना, जैसे लाख, दो लाख, तीन लाख होते हैं ना, उनको आप पहले ऐड कर लो। मतलब जो पहले बड़े नंबर होते हैं उनको पहले ऐड करो, और जो सबसे छोटे नंबर होते हैं उनको सबसे आखिरी में ऐड करो, आपका आंसर ऑटोमेटिक आ जाएगा। और दूसरी बड़ी बात, कोशिश करो अगर आपको टेबल याद है तो, अगर नहीं भी याद है तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर बड़ा बड़ा आता है तो तुरंत गुणा करना सीखो ना यार, गुणा करो ऑटोमेटिक आ जाएगा। और मैं आपको एक चीज़ बताऊं, ये क्या लिखा है, ये, ये अड़तीस जानते हो क्या है? ये मेरे मैथ के नंबर हैं क्लास अलेवन, क्लास टेंथ के, प्रैक्टिकल लेकर अड़तीस नंबर। और इस प्रैक्टिकल में मैं आपको ये भी बता देता हूँ, सुन लीजिए, बीस नंबर की प्रैक्टिकल होता है, अस्सी नंबर का आपका एग्ज़ाम होता है। बीस में से गुरुजी से जुगाड़ करके बीस में से बीस ले लिए थे, क्योंकि उन्हीं की कोचिंग में पढ़ते थे। और उनको हम कहे भी थे, गुरुजी मजाक मत करना मेरे साथ, छः महीना का पैसा दिया हूँ, कम से कम बीस में से बीस दे देना। तो अपने हथवा से बीस में से बीस हम दिए थे। अब बाकी आप जान सकते हैं कि अस्सी में से गुरुजी कितना कमाल किए हैं। <laughs> ए, कहना नहीं, पास है यार, क्या फ़र्क पड़ता है। पहले वो नियम नहीं था कि कम से कम इतना लाओ, पहले नियम था तैंतीस लाओ पास हो जाओ, ठीक है। तो कौन कमबख्त कहता है हम फेल हैं, पास हैं भैया, कहना नहीं, ठीक है। और मैथ वाले सर जब हमको देखे तो हमको देख के मुस्कुरा रहे थे, हम कहे बस सर हमारा और मैथ का संबंध यहीं तक, अब हम चले commerce की दुनिया में, अब नहीं लौटेंगे। चलिए बेटा फिलहाल समझ में आ गया कि नहीं आ गया आप सबको? और अब बारी किसकी, वेंडर की, अरे उसकी प्रमोटर की। तो चलो फिर हेडिंग डालो जल्दी से, जल्दी से हेडिंग डालो प्रमोटर। बस पाँच मिनट और, पाँच मिनट और। प्रमोटर में सिर्फ आपको एक ही एंट्री करनी है बस। हेडिंग डालिए journal entry related to the promoter, journal entry related to the promoter. और एक चीज़ और बता दूं, ये प्रमोटर वाला कॉन्सेप्ट सिर्फ UP Boards के बच्चों के लिए नहीं है, सॉरी गलती गलत बोल दिया, सिर्फ और सिर्फ CBSE बोर्ड के लिए है। UP Boards वाले भी पढ़ेंगे, <laughs> ठीक है। अब जिसको उलझना है वो उलझे, जिसको सुलझना है वो सुलझे, मतलब सब पढ़ेंगे बेटा। देखो एंट्री लिखो, पहला हेड लिखो इशू, ये फॉर्मेट पहले हेडिंग डाल लिया सबने ना, ज़्यादा से ज़्यादा तीन लाइन का फॉर्मेट बनाइएगा खाली, हाँ तीन लाइन से ज़्यादा मत बनाइएगा। चलो बेटा हेडिंग लिखो, issue of share to promoter, issue of share to promoter.
लिखो बेटा, formation expense account debit, formation expense account debit to share capital, to share capital. और अगर मान लीजिए एट पर पे इशू किया है तो यही एंट्री हो जाएगी, एट प्रीमियम पे इशू किया होगा तो एक साथ और एक चीज़ और जुड़ जाएगी क्या, टू सिक्योरिटी प्रीमियम। और मान लो अगर डिस्काउंट पे किया है तो क्या इशू हो जाए। बस समझ में आ गया कि नहीं आ गया? क्वेश्चन करवाएं? अरे कुछ कुछ चीज़ें अपने लिए भी ले लीजिए। चलिए होमवर्क लिखिए। चलो छोड़ो यार, जाओ, तुम लोग भी क्या याद रखोगे, सर का दिल कितना बड़ा है, जाओ। अच्छा सुनो, जाते जाते सुन लो, जाते जाते सुनो बेटा। अब आज क्या डेट है? आज डेट है उन्नीस, राइट? आज का दिन ख़त्म, कल है बीस, दिन कौन सा है? फ्राइडे है, और सैटरडे को टेस्ट है ही है आपका। तो सैटरडे मतलब बीस तारीख, इक्कीस तारीख को छोड़ दीजिए, बाईस तारीख को भी छोड़ दीजिए, फिर आता है तेईस, चौबीस, पच्चीस। कहाँ है चौबीस को क्या है? अच्छा दशहरा है, ठीक है, चौबीस को छुट्टी। और बताओ, एक मिनट बैठो पहले, पहले बैठो, एक मिनट बैठो पहले। ए, फट, मतलब मौका मिला नहीं। और एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट यार। तेईस तारीख को आ, हवन है, नवमी है ना? अरे मारो यार, नहीं सुनो मेरी बात सुनो, अरे यार एक मिनट रुको। देखो बीस तारीख को सवाल लगवाएंगे, पच्चीस को फिर सवाल लगवाएंगे, छब्बीस को लगवाएंगे और फिर सत्ताईस को लगवाएंगे। यानी कहने का मतलब ये है कि आपके क्वेश्चन, आपकी किताबों में लगभग लगभग अस्सी क्वेश्चन दे रखे हैं, ठीक है। अरे हम अस्सी क्वेश्चन लगवाएंगे। अस्सी क्वेश्चन में सुनो, इस अस्सी क्वेश्चन में किताबें, ठीक है।
ठीक है, और बताओ ये कौन है? ठीक है, तो हाँ तो लो, मेरा, मेरे से काहे दुश्मनी ले रहे हो, लो। ठीक है, समझ में आ गया कि नहीं आ गया? और वैसे भी जितने क्वेश्चन आप लगाए हैं उनमें से ज़्यादातर क्वेश्चन आप इन्हीं वाले में से लगाए हैं, समझ में आया? तो अब, अब मेरी बात सुनो, जितने भी आपके एग्ज़ाम से प्रीवियस के क्वेश्चन कंपनी अकाउंट के आ चुके हैं वो सब हम लगवाएंगे। इससे क्या होगा कि आपको ये पता चल जाएगा कि किस तरीके के क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम में आने के चांसेस रहते हैं। समझ में आ गया बेटा? तो अब इसी के साथ हम अपनी क्लास को यहीं पे क्या करते हैं, समाप्त करते हैं। बाकी आप सभी अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए Accountingguru के साथ। कोई भी समस्या हो तो आप हमारे दिए गए नंबर पे हमें कॉल कर सकते हैं। बाकी जय भोलेनाथ।